असलाम अलेकूम आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी रियल कुरेसी सीख कवाब करेसी भी बहुत ही जाइकेदार खुश्मुदारी कवाब होते हैं जब एक बार आप इस तरह से कवाब बनाएंगे न तो फिर और वागी कवाब भूल जाएंगे बिल्कुल हमेशा इसी तरह कवाब बनाकर खाना जाएंगे तो इस वीडियो में आपको कवाबों को मसाला बनाना भी बताऊंगी जो आप बहुत ही खुश्मुदार मसाला अपने घर पर बना सकते हैं और एक टिपस ऐसा भी बताऊंगी जिससे आपके कवाब बिल्कुल ना ही तूतेंगे ना ही पटे लेने हैं तुढ़ यहा धन्या जादा लेना है अन्या मिर्ची लेना है यह उक्षिति हैं यह संद मिर्चे ले limani कि वाली मिर्ची थिखलें लेकिन ये कवाब चीनी आपको जरूर एड़ करनी है, अगर आप ये कवाब चीनी नहीं एड़ करेंगे, तो आपके कवाब जादा टेस्टी नहीं बनेगी, फिर इसके बाद ये लेना है, जवत्तरी का फूल ले लिए है, और ये छोट असफर पीसी का लिए है, जाइपल का तो इह देखे, यह सारे मसाले हमें लेने हैं, अब इसके बाद हम गैस को ओन कर देंगे और हिल्की आजम मसालों को रोस्ट कर देंगे ताक्यम मश्चर काम हो गाए और इसी में हुश्च वाने लगा, तो यह देखे चाहिए, बहुत ही खुश्च भूदार आड़ की जाती है कवाबों में लाल मिर्ची तो हमने ले लिए पीली मिर्ची जरूर एड़ की जाती है लेकिन अगर आप पीली मिर्ची नहीं डालना चाहते हैं या फिर आपके पास नहीं है तो आप लाल मिर्ची भी डाल सकते हैं अगर आप बिल्कुल रियल तेस्ट चाहत के रख सकते हैं बक्रेईद है जब भी आपका मन करें फोरान बस यह मसाला में उसके बाद में जो मैं इंग्रेस मिलाओंगी वो ले कवाब आप बना सकते हैं अलग हो चुका है हमारा तायार इसको हम रख देते हैं साइड में अभी यहां हमने 500 गिराम कीमा ले लिया है और य तरह देखें इस प्याज लिया है मैंने यहां सबसे भ101 मिर्च कर देंगे दोने तरीके की प्याज ब्राउन और यह ten यzk इसमें भुने चने जो आते हैं जो हम वैसे भी यूज करते हैं उसका यह पाउडर है जो मैंने बना रख लिया था टू टेबलु स्पून भर के मैं भुने चने का पौडर एट कर रही हूं और इसके बाद यह हम लेंगे वन टेबलु स्पून भर के अध्रक लैसिन का पर आप से ही डान लिएगा और इसके बाद ये देखिए हमने जो अभी मसाला बना कर रखा था तो टू टेबल स्पून भरके ये मसाला में एड़ कर दोगी तो ये देखिए इतने कीमि में ये मसाला परफेक्ट रहेगा वाकी जो मसाला हमारा रह गाया है उसको हम अगले ताकि मसाले अच्छे से मिल जाएं उसमें अच्छा से चिकनाट भी आजाएं तो मसाले मिलाने के बाद इसमें मैं एड़ कर रहेंगों वन टेबल स्पून भरके देशी गी तो यहां आप बनस्पती घी भी ले सकते हैं जरूरी नहीं है देशी घी एड़ करें लेगिन मेर इस तरह से हमारा कीमा बनकर तैयार होगा ना तो कवाब भी हमारे बहुत ही सॉफ्ट और जूसी बनकर तैयार होंगी अब हम आदे से घंटे के लिए कीमे को कबर करके रख देंगे और उसके बाद में बनाएंगे हम कवाब हाँ 30-40 मिनट हो चुगे हैं तकरीवर और मैं की देखाते हुए कीमे की कंसिसेंसी आप देख सकते हैं इसके बाद देखे हमें कवाब बनाने हैं तो देखें मेरे पास ये बार्बी क्यू वाली के सीग भी है अगर आपके पास ये नहीं तो आप इस तरह से ये लकड़ी के सीग भी ले सकते हैं या फिर आप कच्छी पैंस किल भी ले सकते हैं सबसे पहले हम हाथ पे रहलक असा पानी लागाले पानी लागालने के भाद हम अस तरह से स्थ्रीख पर हम ख़़गा ज Allen तो यह देखिए, ये मैंने तीन कवाब सेख पे चड़ा ली हैं और सेख पर कवाब में चड़ाने के बाद हमें क्या होता हैं, देखिए सबसे पहले हम इस तरह से गैस से हविह घर्ट कर लेघेए जानि गरम कर लेघे हैं उससे ना होगा बिलकुल भी कबाब फठते हैं अक्सर कि होता है हम एकडम डारे कबाब को हम पैन में सेखते हैं तो फट जाते हैं लेकिन इस इसको हीट करेंगे ना तो यह थोड़े कवाब हमारे हलके से सक्त हो जाएंगे और यह फ्राई करते हुए बिल्कुल भी नहीं फटेंगे तो यह देखिए यह मैंने तीन कवाब इस तरह से फ्राई कर लिए और इस तरह से मैं यह आपको निकाल कर दिखा रही हूं या भी कवाब मेरे हो चुके हैं अब हम कवाब को फ्राई कर लेंगे तो यह देखिए कितने अच्छा से कवाबों पा आ गया है और यह देखिए तो इस तरह से यह देखिए आपने बिल्कुल भी कवाब हमारे तो दूटे नहीं है दिकर बहुत अच्छे से सीख गए मैं आपको इस तरह से भी सिखक दिखाऊंगी, इस तरह से रही है लकड़ी की सीख, पर आप ये कबाब बना सकते हैं, इसमें भी बहुत असान लेमन दिया है और यह कवाब हमारे बनका तैयार है और आप कवाब की कंसिसेंसी देख सकते हैं कि इतने जूसी सोफ्ट और मॉस्ट हमारे कवाब बनका तैयार हुए है इसमें खुश्मू आ रहे हैं कि अच्छा सा इन पर कलर भी आ गाया है बहुत अच्छे कलर के साथ हमने कवाब को मैं तेस्ट कर दिखाु है और यह भी जाए हुए अधर से जयूसे कवाब हो तैस्टा कुरेंगों कर कर दिखा हुए हैं हैu वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल पे नहें तो प्लीस सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा और ज्यादर सब्सक्राइब कीजिएगा तो फ्रेंच अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो आप अपने फैमिली और दोस्तों पत्याद जरूर शेयर करें इस ब